नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Arun Kumar Sah है और आपका A Digital World में स्वागत है। दोस्तों आज मैं कुछ इस तरीके के वीडियो के बारे में बात करूंगा, तो चलिए दोस्तों वीडियो को देख लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं। दोस्तों TikTok पे इस तरीके के वीडियो आए दिन कोई ना कोई बनाते रहता है। इस तरीके के वीडियो को लोग देखना पसंद करते हैं। इस तरीके के वीडियो को आप बनाकर अपने लाइक्स और फॉलोअर को बढ़ा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप कैसे अपने स्मार्टफोन की मदद से इस तरह की वीडियो को बना पाएंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ नीचे लगे रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको इस प्रकार का लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों इस तरीके की वीडियो को एडिट करने के लिए हम अपने KineMaster का सहारा लेंगे। अगर आपके पास KineMaster नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने KineMaster open कर लिया है। इसमें सिंपली ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा। प्लस आइकन को दबा देना है और 16:9 का रेशियो ले लेना है। और दोस्तों मैंने जो वीडियो शूट किया था उसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। वीडियो को कैसे शूट करना है उसके बारे में भी बताऊँगा। तो मैं अपने वीडियो को इम्पोर्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने इस तरीके से वीडियो को शूट किया है। तो जो फालतू का पार्ट है उसे मैं काट देता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ आपको किस तरीके से आपको वीडियो को शूट करना है। मेरा वीडियो यहाँ से शुरू होता है। तो इसके फालतू पार्ट को काटने के लिए हमें कैंची पे जाना है और ट्रिम टू लेफ्ट प्लेहेड पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों आपको इस तरीके से वीडियो को शूट करना है। ये जो Box रहेगा Box को इस तरीके से शूट करना है, आपको अंदर जाना है, इस तरीके से वीडियो को शूट कर लेना है। धीरे धीरे करके आपको धीरे धीरे करके Box को उठाना है और ऐसे करके हाथ अंदर करके आपको अच्छे से वीडियो को शूट कर लेना है। दोस्तों यहाँ तक आपका वीडियो शूट करने के बाद आपको लास्ट में खाली जगह को छोड़ना है ताकि आपका बैकग्राउंड वही रह सके। तो मैं बताता हूँ कैसे आपको करना है। इसके लिए मैं यहाँ से इसे कैंची से काट लेता हूँ, इसे स्प्लिट एट प्लेहेड करता हूँ और ये जो बाकी का फालतू पार्ट है ये यहाँ से मैं इसे कैंची की मदद से ट्रिम टू लेफ्ट ब्लेड करके काट देता हूँ। अब दोस्तों आप अपने आप को इनविजिबल करने के लिए आपको ग्रीन स्क्रीन का सहारा लेना पड़ेगा। तो मैं दोस्तों कैसे ग्रीन स्क्रीन करना है उसके बारे में बताऊंगा। तो हमें ये Box में जब हम पैर रखते हैं वहाँ पे चले जाना है। Box को उठाए तो यहाँ पे हमें आ जाना है और सिंपली लेयर में जाना है। लेयर में जाने के बाद हैंड राइटिंग में जाना है और हमें ये इस पर क्लिक करना है जो सर्कल है, और उसको सॉलिड ले लेना है, सॉलिड कलर ले लेना है। कलर को सिंपली हमें ग्रीन रखना है। उसके बाद दोस्तों हमें सॉलिड कलर लेने के बाद दोस्तों हमें सिंपली यहाँ पे ऐसे कलर को ड्रॉ कर देना है। ऐसे कलर को ड्रॉ करने के बाद सिंपली इस पर क्लिक करना है हैंड राइटिंग पे और इसे एकदम नीचे लेके चले आना है। इसे थोड़ा सा ये Box के अनुसार टेढ़ा सीधा कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे आपको बड़े ही ध्यान से इस ग्रीन स्क्रीन को करना होगा, नहीं तो आपका वीडियो अच्छा नहीं बनेगा। आपको यहाँ पे थोड़ा समय देना पड़ेगा और इसमें एनिमेशन करके आप अच्छे से ग्रीन स्क्रीन को कर सकते हैं, नहीं तो आपका वीडियो अच्छा से नहीं बनेगा। तो चलिए दोस्तों हम इसमें एनिमेशन करते हैं। तो दोस्तों एनिमेशन करने के लिए हमें सिंपली डिलीट के ऊपर जो चाबी का ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है और इसमें एनिमेशन स्टार्ट हो गया है। तो और इसके बाद हमें दोस्तों धीरे धीरे फ्रेम को आगे करना है और इस ग्रीन स्क्रीन को ऊपर करना है। इसी तरह आपको बड़े ही ध्यान से फ्रेम को ऊपर करना है और ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, इसे ऊपर करना है और इसके अनुसार ये टेढ़ा है तो इसको टेढ़ा कर देना है। फिर थोड़ा सा जाना है और इसको फ्रेम को ऊपर कर देना है। फिर थोड़ा सा जाना है, थोड़ा थोड़ा करना होगा दोस्तों आपको, तभी आपका वीडियो अच्छा से हो पाएगा। थोड़ा सा इसे ऊपर कर देना है, इसके अनुसार इसे सजा देना है। पूरा ध्यान से आपको वीडियो को सजा लेना है। थोड़ा सा जाएंगे आगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा जाएंगे और इसे ऊपर लेके जाएंगे। फिर थोड़ा सा जाएंगे, इसे ऊपर लेके जाएंगे। फिर थोड़ा जाएंगे, इसे ऊपर लेके आएंगे। इसे टेढ़ा है तो इसे सीधा थोड़ा कर देंगे। फिर जाएंगे थोड़ा, इसे ऊपर लेके आएंगे, फिर जाएंगे, फिर ऊपर लेके आएंगे, फिर जाएंगे, फिर ऊपर लेके जाएंगे, फिर जाएंगे, फिर ऊपर लेके जाएंगे। इसी तरीके से आपको दोस्तों अपने पूरे वीडियो में ऐसे कर लेना है। तो वीडियो को ग्रीन स्क्रीन कर लेता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों हमारा ग्रीन स्क्रीन कुछ ऐसा बनता है। तो सिंपली दोस्तों हमें इस ग्रीन स्क्रीन को एक्सपोर्ट कर लेना है। तो हम इसे एक्सपोर्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये जो फाइल हमने एक्सपोर्ट किया उसको फिर से वापस लाना है, इसके लिए हमें बैक करना है, फिर से एक नया प्लस आइकन पे क्लिक करना है, 16:9 का रेशियो ले लेना है और हमने जो फाइल एक्सपोर्ट किया था उसे यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। तो हमारा एक्सपोर्ट हुआ फाइल यहाँ पे है, तो हम इसे सिंपली इंपोर्ट कर लेते हैं। ये हमारा एक्सपोर्ट हुआ फाइल है। यहाँ से हमारा ग्रीन स्क्रीन स्टार्ट है, तो यहाँ से इसे स्प्लिट एट प्लेट कर देते हैं। हमें दोस्तों क्रोमा की लगा देना है। इसके लिए इसके पहले दोस्तों क्रोमा की लगाने के पहले हमें अपने बैकग्राउंड को लेके आना है, जो हमारा ओरिजिनल वीडियो है उसे फिर से लेके आना है। मीडिया में जाना है, हमारे ओरिजिनल वीडियो को लेके आना है। ये जो हमारा ओरिजिनल वीडियो है यहाँ पे इसको लेके आना है। ये हमें सिर्फ खाली जगह को लेना है, इसलिए यहाँ का ये जो पार्ट है यहाँ तक ही रखते हैं और इसे बाकी को काट देते हैं, जो फालतू का पार्ट है उसे काट देते हैं। उसके लिए कैंची पे जाएंगे और ट्रिम टू लेफ्ट प्लेट करके काट देंगे। दोस्तों ये हमारा खाली पार्ट है। इसका दोस्तों हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ पे रखना है इसको और सिंपली हमें ये जो बॉक्स दिखाई दे रहा है बाईं तरफ जो सेटिंग के ऊपर बॉक्स दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे capture and add as a clip यहाँ पे ये कर देना है। तो हमारा ये बैकग्राउंड क्लिप के जैसा ऐड हो चुका है। इसे हम छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसे हम बड़ा कर देते हैं क्योंकि हमारा वीडियो बड़ा है और इस पार्ट को डिलीट कर देते हैं। अब इसमें क्रोमा की करने के लिए दोस्तों इसमें सिंपली क्लिक करना है और बाईं तरफ जो 3 डॉट्स हैं उस पर क्लिक करना है और डुप्लीकेट एज लेयर पे क्लिक कर देना है और ऊपर के भाग को डिलीट कर देना है। तो ये हमारा बैकग्राउंड अपने आप ही ऊपर आ गया। अब ये वीडियो के अनुसार हम अपने बैकग्राउंड को कर लेते हैं। यहाँ तक हमारा बैकग्राउंड है, तो इसे सिंपली यहाँ तक करके इसे कैंची से काट लेते हैं। इसे ट्रिम टू राइट और प्लेट करके काट लेते हैं। अब इस क्रोमा की को बड़ा कर देते हैं। इसके लिए हमें इस बॉक्स में राइट साइड में जो बॉक्स है उस पर क्लिक करना है और फुल स्क्रीन कर देना है। अब इसमें सिंपली दोस्तों हमें क्रोमा की लगा देना है तो हमारा वीडियो कंप्लीट हो जाएगा। दाहिनी तरफ हमें क्रोमा की का ऑप्शन मिल जाता है, तो क्रोमा की पे जाना है और इसे इनेबल कर देना है। और ये हमारा कलर हमें ध्यान रखना है कि हमने जो ग्रीन स्क्रीन किया था वैसा ही कलर रखना है। तो हमने इस तरीके का ग्रीन स्क्रीन किया था तो ऐसा कर देंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा, ये इधर उधर करके एडजस्ट किया जाता है, तो आप एडजस्ट कर लीजिए। तो देखिए दोस्तों हमारा वीडियो बनके रेडी हो चुका है। तो दोस्तों एक बार हम अपने वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप बड़े ही आसानी से इस तरीके के इफेक्ट को बना पाएंगे। तो दोस्तों इसको सेव और शेयर करने के लिए हमें ये जो शेयर बटन इस पर क्लिक करना है और अपने हिसाब से फाइल को चूज़ कर लेना है और हमें एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ नीचे लगे रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको इस प्रकार का लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए टॉपिक में।